Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel पे। आज का topic बड़ा अच्छा है बोला, मतलब वैसे तो डेली अपना topic अच्छा रहता है, लेकिन आज का topic बड़ा अच्छा है कि some people want to see you fail, disappoint them. मस्त topic एकदम, क्योंकि मेरे साथ तो होता है ना, मेरे साथ होता है बोला कि लोग मेरे को गिरता हुआ देखना चाहते हैं, बहुत सारे लोग, ठीक है, लेकिन उनसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे को चाहते हैं कि मैं आगे बढ़ूँ। और थोड़ा मैं ऐसा बैठ गया आज क्लास में, क्लास के बाद ही बैठा, मैं नॉर्मली इस पे बैठता हूँ टेबल पे, तो थोड़ा सा मेरे को लगा कि इसमें क्लासरूम में बैठ जाता हूँ। और आप लोग आजकल बड़ा, बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हो, बड़ा अच्छे से कनेक्ट हो रहे हो, it's good. Last ten days से मेरे को लग रहा है कि अपना अच्छा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनते जा रहा है, कनेक्शन बड़ा अच्छा हो रहा है। मैं बोला कि आ, इस चीज़ को मैं बड़े अच्छे से मानता हूँ कि आ, हमको लोग ना चाहते हैं कि हम कैसे भी करके ना डाउन हो, वो चाहते हैं कि हम सक्सेसफुल ना हो, चाहे वो रिलेटिव्स हो, हमको जानने वाले, एक्चुअली हमको जो नहीं जानता उसको क्या मतलब है, जो हमको जानने वाले लोग रहते हैं। अगर हम बड़े नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं और कुछ लोग मानते हैं कि आप नॉर्मल हो, तो वो चाहते नहीं कि आप यार एकदम से सक्सेसफुल कैसे हो जाओगे, मतलब यार आप नॉर्मल स्टूडेंट हो, आप एकदम से हीरो कैसे बन जाओगे। तो बहुत सारे लोग ना ऐसा कभी भी नहीं चाहते। आ, कुछ लोग आ, के पेरेंट्स आपके पेरेंट्स से आगे हैं, तो उनको लगता है कि हम आगे हैं तो हम आगे ही रहे। तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपके बच्चे ग्रो कर दे और आप, आप ज़्यादा प्राउड फील कर ले और आप उनसे आगे चले जाए। ऐसे बहुत सारे लोग नहीं चाहते सोसाइटी में। जो आगे उसको लगता है वो आगे रहे, जो आगे उसको लगता है कि वो आगे रहे। तो कॉलेज में भी ऐसे ही होता है, सोसाइटी में भी ऐसे ही होता है। इसलिए लोग एक दूसरे को, इसलिए लोग ऊपर वाले लोग ना नीचे वाले को दबाते हैं, उनको लगता है मैं आगे हूँ तो मैं आगे ही रहूँ। और फिर कोई पीछे वाला जब आगे बढ़ता है तो लोग उसको लाइक नहीं करते। बट हमको क्या करना है ऐसे लोगों से जो क्या सोचते हैं। लेकिन मैं बोल रहा हूं कि अगर कोई सोचता है कि आ, मतलब आप अच्छा नहीं कर पाओगे, या वो चाहता है, मतलब बड़ा अच्छा था, मतलब जो मैं रीड कर रहा था तो बड़ा गुड था, बोला कि कुछ लोग चाहते हैं कि आप फेल हो तो उनको डिसअपॉइंट करो, it's good. मतलब कॉलेज में भी ऐसा होगा कि बहुत सारे लोग, कॉलेज के टीचर लोग सोचते होंगे कि आप कैसे अच्छा कर लोगे, मतलब आपसे यार एक पेपर नहीं बन रहा है, आप कैसे GATE में अच्छा कर लोगे। तो कई लोग डीमोटिवेट करते होंगे कॉलेज के टीचर लोग कि आप GATE कर लोगे, तुम तुम GATE कर लोगे। अब उनको पता ही नहीं कि क्या ज़बरदस्त पोटेंशियल किसी इंसान में होता है। वो अपने पे आ गया तो दुनिया चेंज कर देगा, एक इंजीनियर तो कर सकता है ना, बट वो अपने पे आता नहीं। उसका भी प्रॉब्लम है कि वो अपने पे आता नहीं, उसको भी लगता है कि हाँ टीचर बोल दिया कि आप कर सकते हो तो आप चिल्ला चिल्ला के बोल देते हो, नहीं कर सकता सर, सॉरी सर, सॉरी नहीं कर सकता। यही प्रॉब्लम है, लोगों को गलत प्रूव करो। और पता है इसको motivation का पार्ट बनाओ, मैं तो बोलता हूँ इसको motivation का पार्ट बनाओ। जब आपको कोई जब आपको कोई सोच रहा है ना कि गिराना है, उसको motivation का पार्ट बनाओ। कुछ motivation तो नहीं मिलता लोगों को, अगर आपको कोई motivation के लिए पार्ट मिल गया कि मैं क्यों पढ़ रहा हूं, तुमको लगता है कि मैं अच्छा नहीं कर पाऊंगा, तो भी क्या फर्क पड़ता है। motivation का तो कोई भी सोर्स हो सकता है, चाहे कोई अपोनेंट अपोनेंट क्यों ना हो, कोई आपका हेटर्स क्यों ना हो, वो motivation का पार्ट बन सकता है। मैं आपको बता रहा हूँ क्यों मैं इस टॉपिक को बड़ा इंटरेस्ट से लिया। जब मैं शुरू में पढ़ाता था तो मैं भिलाई में पढ़ाता था शुरू में, तो मैं IT branch से हूँ, सभी को पता है बात तो आजकल सबको पता चल गई। तो मैं शुरू में पढ़ाता था तो कॉलेज की जो टीचर थे जो मेरे को पढ़ाए होंगे या नहीं पढ़ाए होंगे जो भी, वो लोगों को लगता था कि यार ये ये बच्चे लोग इसके पास क्यों पढ़ने जा रहे हैं गेट, ये तो खुद एमटेक नहीं किया। और फिर बच्चे लोग बोलते थे कि सर तो बहुत अच्छा पढ़ा रहे करके। या फिर मैं यूनिवर्सिटी की क्लासेस पढ़ाता था दिन भर, बहुत सारे लोग पढ़ते थे, तुमको लगता था वो क्या पढ़ाएगा, वो IT branch वाला है। और ऐसा भी नहीं कि मैं यूनिवर्सिटी टॉपर था, तो लोगों का एक्सेप्टेंस ऐसा था कि ये एक नॉर्मल सा कॉलेज में कॉलेज नॉर्मल सा स्टूडेंट, ऐसा भी नहीं कि यूनिवर्सिटी टॉपर रहा है, बड़ा बेसिक सा स्टूडेंट है, तो हीरो तो नहीं हो सकता ये। जब ये हीरो नहीं हो सकता है और एक नॉर्मल सा जो लोग को देख के समझ आते हैं ना, नॉर्मल सा है, इसका इसका कॉन्फिडेंस लेवल भी इतना अच्छा नहीं है, बड़ा नॉर्मल सा पर्सन है, तो ये अच्छा कैसे कर सकता है करके। तो जब लोग ये मान लेते कि आप अच्छा नहीं कर सकते, तो और अगर आप अच्छा कर रहे हो, लोगों को डिसअपॉइंट कर दे रहे हो आप अच्छा करके, तो लोग ना, लोग को बहुत अच्छा फील नहीं होता है। फिर जब मैं गुजरता था BMW से और, और लोग देखते थे, और इतने यंग एज में मैं 2010 में BMW से जब मैं गुजरता था तो लोग देखते थे, तो लोग लगते थे यार BMW से BMW से घूमता है, तो लोगों को और भी ख़राब लगता था। तो लोगों को ख़राब लगने दो, it's okay. 2010 की बात बता रहा हूँ मैं कि ऐसी सिचुएशन 2010 में मैं ऐसा जीता था। तो आ, और मैं बहुत वर्क करता था। जब मेरे को लोग अपोज करते थे, फिर मेरे स्टूडेंट आके बोलते थे सर आज टीचर ये बोला, मैं तो जानता भी नहीं था टीचर को कौन कौन बोलता था, लेकिन मेरे को हर क्लास में लोग आके बोलते थे। मेरे चाहने वाले स्टूडेंट बहुत रहते, हमेशा रहते हैं या रहे हैं हमेशा से, उनको बोलते थे सर ये टीचर ऐसा बोल रहा है, वो बोल रहा है, उसको क्या आता है, उसको तो कुछ आता नहीं है, वो कैसे पढ़ाता होगा बताओ। फिर कोई स्टूडेंट अगर क्लास में आंसर दे देते तो उसकी इंसल्ट करना, तुम dhande के स्टूडेंट हो, dhande के स्टूडेंट उससे पढ़ते हो तुम, इंसल्ट करना। तो मैं लोगों को मोटिवेट करता था कि लोग अगर आपको इंसल्ट कर रहे हैं तो इसको motivation का पार्ट बनाओ, क्योंकि मैं बनाता था, मैं बनाता हूँ। लोग अगर मेरे को फेक फेक आईडी से भी कमेंट करने आते तो मैं हैप्पी हो जाता हूँ। मेरे को लगता है कि कुछ तो बात है अपने में, जो लोग अपने को डिसअपॉइंट करना चाहते हैं, मतलब डिसअपॉइंट लोग उसी को करना चाहते हैं ना जिनको लगता है कि इसको डिसअपॉइंट करना जरूरी है, नहीं तो कुछ कर जाएगा। तो आपको अगर कोई डिसअपॉइंट कर रहा है, इसका मतलब आपको अपने में कॉन्फिडेंस नहीं है, लेकिन उनको आप में कॉन्फिडेंस है। सोचो क्या बात हुई, सोचो क्या बोला, मैं रिपीट करता हूं क्या बोला मैं। मैं ये बोला कि कोई आपको अगर डिसअपॉइंट करना चाहता है आपको, तो सोचो क्या बात हुई कि वो सोचता है कि आप में कॉन्फिडेंस है, आप में पोटेंशियल है, लेकिन आप नहीं मानते इस बात को। सोचो वो ज्यादा आपके बारे में जानता है या ज्यादा वो फील करता है कि आप अगर चाहोगे तो कुछ कर डालोगे, आप ही को नहीं लग रहा बस। तो मेरे को तो जब जब लोग अपोज किए तो मेरे को लगा यार सही में मेरे में कॉन्फिडेंस है क्या, मैं मतलब अच्छा पढ़ा रहा हूँ क्या, लोग इतना मैं, मैं इतना मेरे पे फोकस क्यों कर रहे हैं। शुरू शुरू की बात है, 2005-6 की बात है, तो मेरे को लगता था कुछ तो बात है कि मेरे पे इतना फोकस कर रहे, तो मैं मैं और एनर्जी के साथ पढ़ता था, मतलब दो घंटे पढ़ना है चार घंटे पढ़ डालता था। मेरे को लगता था कुछ तो बात है, कुछ तो बात है, पता नहीं क्या बात है, लेकिन कुछ तो बात है अपने में। लोग अपने को गिराना चाहते हैं। आज भी लोग आज भी लोग सोचते हैं कि मतलब आ, आ, क्यों इतना सारा मेरे को चाहते हैं लोग। बहुत सारे लोग इस इसी इसी में लगे हुए कि मेरे को क्यों इतना लोग लाइक करते हैं। बहुत सारे लोगों का भिलाई जैसे सिटी में बहुत सारे लोगों का ये सोचना है कि इतना लाइकिंग मोड किसी टीचर के लिए क्यों क्यों किसी एक टीचर के लिए इतना हो सकता है स्टूडेंट लोगों का इंडिया लेवल पे। और उनको लगता है कि टीचर ही तो है यार, पढ़ाता होगा, अच्छा पढ़ाते हैं लोग, पढ़ाते हैं अच्छा पढ़ाते हैं बहुत लोग पूरे इंडिया में, इतना लाइकिंग लेवल क्यों होगा। तो लोग इसी का आंसर खोजते रहते हैं। अब उनको नहीं पता जो अपन technical में पढ़ाता हूँ और मैं लाइफ से रिलेटेड जो बात करता हूँ, प्रैक्टिकल बात, उनको ये भी नहीं पता, इतने अच्छे से नहीं पता है। और सबका देखने का नजरिया अलग होता है। तो मैं बोला ना, आपको कोई अगर गिराना चाहता है ना, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, motivation बना लो, आप उसके लिए पढ़ डालो। पता है, मैं आपको एक मसला बताता हूँ। <laughs> जब मैं बी में था तो बी में ना एक एक था मेरे आसपास जो रहता था, वो मेरे को बहुत डिमोटिवेट करने की कोशिश करता था, बहुत, उसको मैं ज़िंदगी भर भूल नहीं पाता हूँ। बहुत डिमोटिवेट करने की कोशिश करता था कि तू कैसे अच्छा कर पाएगा, ये वो, पता है। तो मैं ना कई बार तो ना सिर्फ उसी को डेडिकेट होके पढ़ता था दिन दिन भर, पता है, दिन दिन भर उसी को डेडिकेट होके, भाई दुनिया में किसी को नहीं दिखाना, लेकिन उसको तो दिखाना है जो सोचता है कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, जो सोचता है कि भाई तू नहीं कर पाएगा कुछ। तो कोई अगर आपको डिमोटिवेट कर रहा है ना, तो उसको motivation बनाना है। और अगर आप डिमोटिवेट हो जा रहे हो तो क्या बात है यार, अगर आपको कोई डिमोटिवेट कर रहा है, आपके रिलेटिव्स अगर आपको गिराना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि आपके पेरेंट्स प्राउड फील ना कर पाए सोसाइटी में, हम प्राउड फील करेंगे। नहीं भाई, मिडिल क्लास फैमिली क्रिएट करती है चीज़ों को, मिडिल क्लास फैमिली क्रिएट करती है बोला चीज़ों को, और जो उनके बच्चे होते हैं ना वो क्रिएट करवाते हैं नेक्स्ट लेवल। तो आपके पेरेंट्स से सोसाइटी में बहुत लोग अमीर होंगे, लेकिन आप जर्नी चेंज कर सकते हो दस साल के अंदर में, समझ रहे? आपके पेरेंट्स से बहुत सारे लोग अमीर होंगे, होंगे नहीं यार, क्यों नहीं होंगे? मिडिल क्लास फैमिली बहुत स्ट्रगल करती है, हो सकता है आपके पास कार ना हो, आपके पापा के पास बाइक हो, तो क्रिएट कर डालो यार, इसको motivation बनाओ बोला, जबरदस्त अंदर आग लगना चाहिए। क्यों आपका मन नहीं करता है बताओ, क्यों मन नहीं करता कई लोगों का पढ़ने का, जबकि आपका मन तो गजब का करना चाहिए। लोग सोचते हैं कि आप वैसे जीते रहो जैसे नॉर्मली जी रहे, जैसे आपके पेरेंट्स लोग स्ट्रगल करते रहे, जैसे कि वो हमेशा अपने आप को थोड़ा सा डाउन फील किए किसी बड़े व्यक्ति के सामने, तो आप चाहते हो कि आप हमेशा वैसे ही उनको फील हो। नहीं यार, इक्वेशन चेंज करने की बनती है। और क्यों नहीं करेंगे बताओ, हमारे में पोटेंशियल है। हम कोई इंजीनियर तो बना दिए ना, बहुत सारे जो मेरे को फॉलो करते हैं वो इंजीनियर लोग ही है, तो हमको तो इंजीनियर बना दिए, तो हमको क्यों कोई डिमोटिवेट कर पाएगा? आप अगर मेरे को अगर फॉलो करते हो, मेरे स्टूडेंट्स हो, तो आपको कोई डिमोटिवेट नहीं करना चाहिए। मेरे को कोई कर पाता सोचो, कोई मेरे को कर पाता है? नहीं कर पाता है। मैं तो एकदम एक्सेप्ट करता हूँ, जैसे कि मेरा जो जो चीज़ वीक है मैं बोल देता हूँ कि मेरे को बाकी कुछ नहीं आता है करके, प्रैक्टिकल मेरा कुछ बहुत गुड आइडिया नहीं मेरे को, मैं शर्माता नहीं और एक्टिंग नहीं करता हूँ कि नहीं मैं छुपा के रखता हूँ इस चीज़ को। लोग डरते हैं ना, अपनी वीकनेस से डरते हैं। ठीक है भाई, अब हमारा इंग्लिश वीक है, इट्स ओके। तो ऐसा तो नहीं कि हम अमेरिका में रहते तो इंग्लिश आना चाहिए, हिंदुस्तान में रहते सबको हिंदी आना चाहिए, हमको हिंदी आती, कम्युनिकेशन स्ट्रांग होना चाहिए एक टीचर का बहुत सारे लोगों को कनेक्ट करने के लिए। नहीं है हमारा, हमारा इंग्लिश वाला जो पार्ट है वो नहीं है, इतना स्ट्रांग नहीं है। कम्युनिकेशन का भी जरूरत ही नहीं पड़ी, जिसको हम पढ़ाते थे सबको हिंदी आती थी, तो हम कभी उस पर मेहनत ही नहीं किए, हम बैठ के नावल नहीं पढ़े, हम बैठ के बहुत हॉलीवुड की मूवी नहीं देखे, हम बैठ के इंग्लिश पे काम नहीं किए, हम अपना technical पे काम किए जो हमारा अच्छा है। तो ठीक है, एक्सेप्टेड कि हमारा एक पार्ट वीक है, हमको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं, क्योंकि कॉलेज में कभी हम टीचर नहीं रहे, हम एमटेक नहीं किए, तो हमको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, तो इसमें डरने की क्या बात है। नहीं है भाई प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं, वोल्ट मीटर को कभी यूज किए रीडिंग के लिए नहीं, एमीटर को कभी यूज किए करंट निकालने के लिए नहीं किया यूज, तो, तो क्या फर्क पड़ता है? एक्सेप्ट करने में कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए मेरे को डर नहीं लगता, पता है। लोग ना आपकी वीकनेस पे ना उंगली उठाते हैं, तो जब आप डरोगे नहीं तो फिर उंगली कौन उठाएगा। इसलिए मेरे को कोई नहीं बोलता कभी भी। अगर मैं डरता इस बात को छुपाता तो लोग फिर इस बात पे फोकस करते। मैं डरता ही नहीं, आज तक मैं किसी को झूठ नहीं बोला, नहीं तो लोग एक समय के बाद झूठ बोलना चालू करते, फेक डिग्री बना लेते कि भाई एक समय के बाद अब व्यक्ति बड़ा बन गया तो फेक डिग्री बनाना पड़ता है ना। कई बार पॉलिटिशियन लोगों को फेक डिग्री बनाना पड़ता है क्योंकि उनको नहीं पता था एक दिन कि वो एमपी बन जाएंगे या मतलब एमएलए बन जाएंगे, तो फेक डिग्री बनाना पड़ता है कई बार ज़िंदगी में लोगों को। मेरे को लगता है कि नहीं नीड है तो मैं कभी भी नीड नहीं किया। या मैं कुछ कोर्स कर लूँ, कुछ प्राइवेट कुछ कोर्स कर लूँ, सिर्फ एग्जाम दे दूँ और बोलूँ कि देखो मैं एमटेक डिग्री ले लिया, या मैं फिर बोलूँ कि देखो मैं एमबीए कर लिया। नो यार, मैं बी किया हूँ एकदम। तो एक्सेप्टेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद अपनी चीज़ों को आप बिलीव करो। तो मेरे को तो बहुत सारे लोग आज भी पता, आपको मैं बता रहा हूँ, जब इलेक्ट्रॉनिक्स एक ज़माने में बूम पे था तो बहुत लोग मेरे से पढ़ते थे भिलाई में, और बहुत सारे लोग पूरे मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, और GATE की क्लास में मतलब मान लो सात सात सौ लोग इलेक्ट्रॉनिक्स के लोग पढ़ते थे, सेवन हंड्रेड लोग के आसपास एक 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 सेशन में सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स सात सौ आठ सौ ऐसे लोग पढ़ते थे। फिर क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉनिक्स टॉप में था, फिर वो 2011 12 12 के उधर के आगे आगे जैसे जैसे गए, सभी को पता है ना इलेक्ट्रॉनिक्स डाउन होते गया। तो पता है मैं बहुत लोगों को हैप्पी होते हुए देखा हूँ, सुनते हुए देखा हूँ कि वो लोग बहुत हैप्पी कि अब dhande का क्या होगा, अब तो इलेक्ट्रॉनिक्स गया <laughs> अब तो इलेक्ट्रॉनिक्स गया। फिर उसके बाद ना वो इलेक्ट्रॉनिक्स गया तो इलेक्ट्रिकल थोड़े दिन तक मेंटेन रखा, फिर इलेक्ट्रिकल में स्टूडेंट आने लगे और ठीक है इलेक्ट्रिकल मेंटेन रखा। फिर लोगों को लगा अच्छा इसका तो, कई लोग बोलते थे कि हर व्यक्ति का एक बुरा वक्त तो आता है ना, तो आएगा। तो लोग मेरे को बोलते थे कि अब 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 आपका चालू हुआ करके बुरा वक्त। मैं बोला मेरा अच्छा वक्त आया ही नहीं तो बुरा वक्त कैसे आएगा, अभी अच्छा वक्त का तो मैं वेट कर रहा हूँ, अच्छा वक्त ही नहीं आया। सोचो मैं इतने कॉन्फिडेंस में रहता हूँ ना, इतने कॉन्फिडेंस।
लोग बहुत सारा मेरे को गिरते हुए देखना चाहते हैं। फिर इलेक्ट्रिकल भी डाउन हो गया, लोग बोले कि अब तो कोई पढ़ेगा ही नहीं, अब तो भिलाई में एडमिशन ही नहीं हो रहा, तो आपका क्या होगा, अब तो भिलाई में लोग जब पढ़ नहीं रहे तो आप पढ़ाओगे किसको। सेम टाइम पे यूट्यूब आया, ऑनलाइन दुनिया हुई और पूरा भिलाई पूरा ऑफलाइन वाले बच्चे लोग भीड़ लगा के आना चालू करे पूरे इंडिया से। ऐसे ही जिंदगी। तो मैं हमेशा ना, लोग कितना भी सोचे कि मैं गिरूंगा, मैं ना अपना एफर्ट ना बढ़ा देता हूँ जब लोग ना मेरे को गिराने की सोचते। लॉकडाउन हुआ तो लोग सोचे कि मतलब अब भाई हम लोग लाइव क्लास ले रहे, पूरे इंडिया को हैंडल कर रहे हैं अब। तो लोग जब भी ना आपको डिमोटिवेट करे, मेरा मेरा motivation और बढ़ जाता है, मैं और फोकस हो जाता हूँ। तो मैं यही बता रहा हूँ कि जब लोग रिलेटिव्स फ्रेंड्स सोच रहे कि आपको अच्छा नहीं करना चाहिए, वो आपको ना गिराना चाहते, आपके फेल होने का वेट कर रहे, डिसअपॉइंट करो उनको, न्यू एनर्जी क्रिएट करो बोला, और उनको motivation का पार्ट बनाओ। अच्छी बात है यार कि कुछ क्रिटिक्स है, कुछ क्रिटिक्स वाले लोग जो है आपको कुछ गिराना चाहते तो अच्छी बात है ना, आप में कुछ तो बात होगी ना, इसलिए तो गिराना चाहते ना। नहीं तो गिरे हुए को कौन गिराना चाहता है, जिसकी कोई सक्सेस के चांसेस नहीं, उस पर कौन फोकस करता है इस दुनिया में। जो गिरा हुआ है उसको कौन गिराएगा यार, उसको तो लोग देखते भी नहीं है। लोग देखते उसी को जिससे डरते। जैसे मेरे को लगता है कि लोग मेरे से डरते हैं, लोग लोगों को लगता है कि कल सुबह मैं क्या करने वाला हूँ, तो लोग सबसे पहले तो लोग देखते होंगे क्या यूट्यूब में आया, पता नहीं ये क्या बोलने वाला है, पता नहीं क्या चीज करने वाला है। अगर मैं पंद्रह दिन अगर ना किसी को ना देखूं यूट्यूब में और कुछ ना करने वाला हूं, तो लोग और डरना चालू कर जाते हैं, हार्ट बीट बढ़ना चालू हो जाता, पता नहीं सोलहवें दिन पता नहीं ऐसा क्या चीज लेके आ जाऊंगा मैं। अच्छी बात है लोगों का डरना, तो लोगों को डरना चाहिए आपसे, लोगों को डरना चाहिए। फिर लोग जब डरते हैं तो गिराने की कोशिश करते हैं, ट्राई करने दो, डिसअपॉइंट करते जाओ, इतना इतना डिसअपॉइंट करते जाओ कि लोग आपको बोले कि नहीं भाई छोड़ो इसको। इतना माहौल क्रिएट करना है जिंदगी में, किसी के किसी के डिसअप किसी के डिमोटिवेट करने से डिमोटिवेट नहीं होना है। तो मेरी स्टोरी बड़ी रिलेटेड है कि लोग मेरे को डिसअपॉइंट करना चाहते हैं, अलग अलग तरीके से बहुत सारा ट्राई करते रहते हैं। अभी जैसे मेरे को अलग टाइप से डिसअपॉइंट करना चाहते हैं, डिमोटिवेट करना चाहते हैं, अभी कि मेरी टीम को ब्रेक करना चाहते हैं कि चलो मैं डिमोटिवेट हूँगा। उनको पता ही नहीं कि मतलब मेरे अंदर जो पोटेंशियल है ना, मतलब कुछ कर गुजरने का ना, वो नेक्स्ट लेवल है। मतलब मैं सब सोचता हूँ कि मैं काम कर डालूंगा सोलह घंटे, मेरे को डर नहीं, काम करने से मेरे को डर नहीं, मेरे को काम करने से कभी डर नहीं है। तो इसलिए इसलिए मेरे को इसलिए मेरे को कभी टेंशन नहीं होता, मेरे को मेरी ज़िंदगी का टेंशन नहीं है। मैं तो ऑनलाइन पढ़ाता हूँ, मतलब अगर मैं पूरा GATE ACADEMY बंद कर दूँ और मैं सिर्फ ऑनलाइन में सिर्फ बैठ के सिर्फ क्लास लेते रहूँ, पाँच लोगों को रखूँ और पूरी चीज़ों को बंद कर दूँ, तो भी मैं जितना भी कमाता हूँ उससे टेन टाइम्स कमाऊंगा, किसी को भी सैलरी देना नहीं होगा, समझ रहे हो ना। तो मैं डरता नहीं हूँ कभी भी। तो कोई लोगों को लगता है कि इसको ना टेंशन देंगे, एक दो लोगों को ब्रेक कर लेंगे मेरे <laughs> तो लोग सोचते हैं ऐसा कि मेरे को कोई गिराएगा नहीं, मैं गिरूंगा ही नहीं।
ना मेरे को कोई गिरा पाएगा, ना मैं गिरूंगा। ठीक है, लोग पैसे से बहुत सारा ट्राई करते, कर रहे, करते, इट्स ओके। इतना तो कॉन्फिडेंस मैं रखता हूँ कि नेक्स्ट लेवल में और मेहनत करूंगा और नेक्स्ट लेवल कंसेप्ट क्रिएट करूंगा। आने वाले समय में मैं जो बात करूंगा technical, वो नेक्स्ट लेवल बात करूंगा, इतने इतने अच्छे से ओपन करूंगा, जो पिक्चर होगी technical वो नेक्स्ट लेवल होगी। तो मैं ऐसा सोचता हूं कि मैं हर दिन अपने आप को इंप्रूव करूं बोला तो लोग लोग सोचने दो, आपको भी तो ऐसी जिंदगी जीना है ना। आपके फ्रेंड सोचते होंगे कि आप इत, इतना ही ग्रोथ करना चाहिए, क्यों भाई, क्यों हम इतना ही ग्रोथ क्यों करें? हम अपनी जर्नी को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएंगे, हम अपने पेरेंट्स को प्राउड देंगे अलग लेवल पे। क्यों हम सोसाइटी में कुछ लोग सोचते हैं कि वो अमीर है तो हम अमीर नहीं बनेंगे, हम भी अमीर बनेंगे। कोई रोक सकता है क्या? कोई रोक सकता है? कोई रोक नहीं सकता। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है कि लोग आपको अपोज करें, अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं आपको अपोज करने में, आप उसको motivation बनाओ। अगर कोई आपको अपोज कर रहा है और आप डिमोटिवेट हो जा रहे हैं तो यार फिर तो मतलब मेरे को लगता है कि सक्सेसफुल हो गए लोग और लोग हैप्पी हो गए कि यार सही है, इसको टेंशन दे दिए करके, सही है टेंशन दे दिए करके। लोग मेरे को बहुत ट्राई करते हैं अलग अलग लेवल का टेंशन देने का। फिर लोग समझ आ गया कि मेरे को टेंशन देना टफ है, तो लोगों को लगता है कि इसके अराउंड के कुछ अच्छे लोगों को ब्रेक किया जाए करके जिससे टेंशन में होगा। लेकिन उनको नहीं पता कि जो अच्छे लोग हैं उसके उनके अच्छे होने में मेरा क्या योगदान, उनको नहीं पता। और उनको कई लोगों को तो मेरा पोटेंशियल भी नहीं पता अभी। उन लोगों को लगता है मेरे को नेटवर्क आता होगा, कंट्रोल आता होगा, पावर टाइम्स आता होगा। देखो एनालॉग सर्किट पढ़ा दिया, जिस दिन कोई नया सब्जेक्ट पकड़ूंगा जो भी मैं जानता था उस दिन दुनिया और चेंज हो जाएगी। तो मेरे को कोई जब भी कोई परेशान करता है मेरा पोटेंशियल बड़ा अच्छा होता है, बोला बहुत अच्छा होता है। तो बस कॉन्फिडेंस होना चाहिए बोला, किसी से डरने की नीड नहीं है, ना रिलेटिव्स ना फ्रेंड्स ना आपके अराउंड का कोई पर्सन आपको डिमोटिवेट नहीं कर सकता। तो आप क्या करना है बोला, मैं क्या बोला हूँ, दर्द हो रहा है, बैठे बैठे भी दर्द हो रहा है। एक्चुअली छः घंटे से क्लास ले रहा था तो थोड़ा सा पेन होना चालू हो गया, ठीक है खड़े खड़े पढ़ा रहा था तो ठीक है ओके चलेगा। तो मैं आप लोगों से डेली बात करता हूँ और मैं मैं टॉक ना मोटिवेशनल नहीं करता हूँ ना, मैं एक नॉर्मल थॉट के साथ बात करता हूँ, आपको समझ आना चाहिए। और मज़ा है, सच बता रहा हूँ, इसमें मज़ा है कि कोई व्यक्ति आपको सोचता है आप गिरोगे, और अगर आपको ये भी पता है कि वो कौन व्यक्ति है, तो अपना ना एनर्जी लेवल, अपना फोकस, अपना वर्क, अपना एफर्ट, अपना कंसंट्रेशन बढ़ा दो। लोग जो सोच रहे कि आप गिरोगे उनको सोचने दो, सोचने दो बोला, अच्छी बात है बोला, कुछ लोगों का फोकस करना। अब कोई आपके बारे में केयर ही नहीं करता है, इसका मतलब है कि वो सोचता है कि आप कुछ कर ही नहीं पाओगे, तो अच्छी बात है कुछ लोगों को सोचने दो बोला। इसलिए तो मैं एनर्जी से लगाता हूँ, काम करता हूँ बोला। मेरे को तो अपने अराउंड में पता होता है कि कौन मेरे को लाइक करता है, कौन डिसलाइक करता है। मैं मैं बड़ा अच्छा ऑब्जर्वर हूँ, मैं लोगों को आइडिया रखता हूँ, लोग मेरे पीछे क्या बोलते हैं, कौन मेरे सामने क्या बोलता है, कौन किस बारे में क्या बोलता है। मैं अच्छा गुड ऑब्जर्वर हूँ, फिर भी मैं हैंडल करता हूँ पूरी चीज़ों को, गुड ऑब्जर्वर हूँ कि लोग क्या सोचते मेरे बारे में, किन चीज़ों को लाइक नहीं करते, मेरे किन पॉइंट्स को लाइक नहीं करते। मेरे को लगता है कि बहुत सारे लोग मेरे पैसे के कारण मेरे को डिसलाइक करते हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अभी ना सबसे ज़्यादा बड़ा जो चीज़ है वो एप्रिसिएशन है। लोगों का जो स्टूडेंट लोगों का जो प्यार है ना, वो फर्स्ट पॉइंट हो गया, पैसा सेकंड होगा, क्योंकि कोई किसी को लगता होगा कि ठीक है यार अब उसको क्या कर सकते हैं, लेकिन ये अप्रिसिएशन, ये पैसे से बहुत बड़ी चीज़ है। जब लोग किसी को I love you, I love you बोलते हैं तो आज के डेट में कौन बोलता है, तो लोग इसलिए परेशान रहते हैं। तो लोग सोचते होंगे कि पता नहीं ऐसा क्या, ऐसा क्या होता होगा, लेकिन ठीक है, इट्स ओके। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को मैं अच्छे से निभाता भी हूँ, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ कि आप मेरे स्टूडेंट हो, आप मेरे को फॉलो करते हो, इस चैनल को फॉलो करते हो, आपको कोई अगर सोचता है कि फेल होगा तो उसको डिसअपॉइंट करेंगे, तो आप लिख के देना, लिख के चाहिए मेरे को कमेंट्स में कि yes we will disappoint him या her, we will, I will नहीं, मैं तो करता ही हूँ यार, मेरे तो रूटीन लाइफ है, मैं तो करता ही हूँ और करूंगा। वी विल disappoint him और हर, जो भी बॉयज गर्ल्स जो भी, ओके। तो लिखना, वादा करना मैं से कमेंट सेक्शन में, वेट करूंगा मैं कि डिसअपॉइंट करेंगे हम लोगों को, क्योंकि सबको पता है अपने लाइफ में कि कौन आपको चाहता है कि आप फेल हो। सबको पता है अपनी लाइफ में कोई ना कोई है, नाम लेने की जरूरत नहीं पड़ती हमको, आपको पता है, आपको पता है, आपको पता है, मेरे को भी पता है। तो फिर जब हम सबको पता है कि कोई ना कोई कुछ ना कुछ, आपको में तो कोई ना कोई होगा, मेरे में तो कुछ ना कुछ लोग होंगे, आपके में तो कोई ना कोई दो चार पाँच दस लोग, मेरे में सोच रहे कितने सारे लोग होंगे। मजा है वर्क करने का, वर्क को एंजॉय करो, डेडिकेशन बढ़ा दो, इनपुट बढ़ा दो, ठीक है। लोगों को दुखी रहने दो, अपन एंजॉय करेंगे अपने काम के साथ, सक्सेस के साथ, ओके, ठीक है। चलो आप शेयर करते रहो, व्हाट्सअप का स्टेटस बनाते रहो, एंजॉय करते रहो, बोला फेसबुक में शेयर करो, हर जगह स्प्रेड होना चाहिए। मैं बोला हम लाखों लोगों को कनेक्ट करने जा रहे हैं, बोला लाखों लोगों को कनेक्ट करने जा रहे हैं, जल्द ही जल्द ही लाखों लोगों को कनेक्ट करेंगे अपन, बोला, और मेमोरेबल बनाएंगे हर एक चीज को, ठीक है। लोग और पागल हो जाएंगे, बता रहा हूं। आप व्हाट्सएप का स्टेटस शेयर करते जाओगे और लोगों तक ये स्टोरी जल्दी पहुंचेगी ना कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्या बात करते हैं प्रैक्टिकल, तो लोग पागल हो जाएंगे, पता है, लोग पागल हो जाएंगे। लोग डरते पता है मेरे non-technical बात से, उनको लगता है कि ये स्प्रेड ना हो जाए। बहुत सारे लोग डरते हैं कि अगर ये स्प्रेड हो गया तो फिर तो रोक नहीं पाएंगे, फिर तो मेरे को रोक नहीं पाएंगे, तो डरते हैं। बट ठीक है, मेरे को पता है एक ना एक दिन स्प्रेड हो जाएगा। अभी अभी भले चाहे इतने लोग सुनते हैं, एक ना एक दिन स्प्रेड हो जाएगा, ये भी मेरे को पता है। मैं बहुत बहुत पॉजिटिव इंसान हूँ, मैं बोला बहुत पॉजिटिव इंसान हूँ मैं, मैं रहता हूँ, इसलिए नहीं क्योंकि मैं ऐसा ही हूँ, चाहे मेरे को दस लोग देखें, चाहे मैं दस हजार रुपये कमाता हूँ, मैं बहुत पॉजिटिव इंसान रहा हूँ, अभी तक हूँ, आगे का पता नहीं, आई विल ट्राई कि मैं रहूंगा, ठीक है। Okay, thank you very much, love you all.